Hello friends, this is Jyoti Verma. Today I am going to start with Assessment of learning unit second. जैसा कि हम लास्ट वीडियो में देख चुके हैं कि हमारे जो ओरल एग्जामिनेशन और प्रैक्टिकल एग्जामिनेशंस होते हैं वो टूल्स ऑफ इवैल्यूएशन किस तरीके से हैं, तो हमने उन, उन दोनों वीडियोस में ओरल को और प्रैक्टिकल दोनों ही तरीके के एग्जामिनेशंस को क्लियर किया। आज हम यूनिट सेकंड का next topic पढ़ने जा रहे हैं, जिसके अंदर है आकलन, मापलन मापन एवं मूल्यांकन के गुणात्मक उपकरण, यानी कि quantitative tools of assessment, measurement and evaluation. तो इसके अंदर सबसे पहले हम देखेंगे कि जो आकलन करने के लिए, मापन करने के लिए और मूल्यांकन करने के लिए जो गुणात्मक उपकरण हैं उनमें से कौन कौन से ऐसे उपकरण हैं जो हमें इसमें पढ़ने हैं। तो सबसे पहला उपकरण हम देखेंगे ऑब्जर्वेशन, कि हम जो आकलन करते हैं, मूल्यांकन करते हैं या फिर मापन करते हैं किसी भी चीज़ का, तो वो ऑब्जर्वेशन के द्वारा किस तरीके से करते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे इसके अंदर ऑब्जर्वेशन यानी कि अवलोकन। जैसा कि आपको पता ही है, आप किसी चीज़ को ध्यान से देखते हैं, आपका माइंड वहाँ पर एक तरीके से स्टेबल रहता है, तो आप क्या करते हैं उस चीज़ को अच्छे से ऑब्ज़र्व कर पाते हैं। कोई भी चीज़ हो, अगर आप ध्यान से पुस्तक को पढ़ रहे हैं या कोई भी मूवी देख रहे हैं या कोई बच्चे खेल रहे हैं तो आप उनकी एक्टिविटीज़ को देख रहे हैं, तो आप उन चीज़ों को ऑब्ज़र्व कर रहे हैं। इसी तरीके से इसमें देखेंगे ऑब्जर्वेशन क्या है, अनुसंधान की विधि के रूप में अवलोकन यानी कि ऑब्जर्वेशन अत्यंत महत्वपूर्ण है। It's very important. हम सभी तथ्यों, घटनाओं एवं अनुभवों, यानी कि किसी भी प्रकार के इंसिडेंट्स हैं, कोई भी अनुभव है, एक्सपीरियंस है, उसको ज्ञानेंद्रियों से ग्रहण करते हैं। जैसा कि आपको पता है कि इन चीज़ों को करने के लिए हम हमारी सेंसेस का यूज़ करते हैं। बिना अवलोकन किए हम कुछ भी अध्ययन नहीं कर सकते। जैसा कि आपको पता ही है, आप किसी भी चीज़ को अगर ध्यान से नहीं पढ़ेंगे तो आप उस चीज़ को क्या आ, मतलब अच्छे से नहीं सीख पाएंगे, उसका अध्ययन नहीं कर पाएंगे। अवलोकन वास्तव में ऐसा मापन है जिसमें यंत्रों का प्रयोग ना हो और यंत्र उपयुक्त हो भी तो वह मापन करने वाले पर लागू हो, ना कि मापित किए जाने वाले तथ्य पर। तो ये है हमारा ऑब्जर्वेशन। आगे देखेंगे अवलोकन के आवश्यक बिंदु। तो अवलोकन के जो आवश्यक बिंदु हैं ये कौन कौन से हैं। पहला है हमारा इसके अंदर फर्स्ट, कार्यकुशलता ज्ञानेंद्रिय यानी कि एफिशिएंट सेंस ऑर्गन्स। सेकंड है हमारा इसके अंदर आवश्यक क्या होना चाहिए, सावधानी, यानी कि आप अलर्ट होने चाहिए किसी भी चीज़ को लेके। थर्ड है हमारा इसके अंदर तात्कालिक एवं यथार्थ लेख, यानी कि इमीडिएट या फिर एक्यूरेट रिकॉर्ड्स आपके पास होने चाहिए। फोर्थ है आपके पास यथार्थ प्रत्यक्ष की योग्यता यानी कि ability to perceive accurately. Fifth है हमारा इसके अंदर यंत्रों की सहायता बिना यथार्थ अनुमान की क्षमता, यानी कि capacity for accurate estimate without her without help of instrument. और सिक्स्थ है हमारा इसके अंदर विभिन्न विकृतियों से मुक्त, यानी कि freedom from various pathological states. तो इसके अंदर ये कुछ छः पॉइंट्स हैं जो आपको आवश्यक होते हैं किस चीज़ के लिए, अवलोकन करने के लिए। नेक्स्ट हम देखेंगे इसके अंदर अवलोकन के प्रकार, यानी कि अवलोकन कितने प्रकार के होते हैं, टाइप्स ऑफ ऑब्जर्वेशन। तो सबसे पहला है हमारा इसके अंदर उपपत्ति या फिर निर्देशित अवलोकन, यानी कि फाइंडिंग और डायरेक्ट डायरेक्टेड ऑब्जर्वेशन। इसमें क्या है, उपपत्ति अवलोकन में अवलोकन करने वाला केवल यह जानता है कि उसे दी हुई परिस्थिति या निरीक्षण करना है। मतलब उसमें आपको एक दे दिया गया है टारगेट कि आपको उस परिस्थिति को उस परिस्थिति का निरीक्षण करना है या फिर उसे देखना है। उसके बाद है वह उस परिस्थिति में निहित तत्वों को जानने का प्रयास करता है। जैसे हाई स्कूल के विद्यार्थियों की अध्ययन संबंधी आदतों, जो उनकी आदतें होती हैं, हैबिट्स होती हैं, उनको अवलोकन करते समय उसे यह जानना आवश्यक नहीं है कि अध्ययन का क्या अर्थ है। सेकंड हम देखेंगे इसके अंदर नियंत्रित, अनियंत्रित व मिश्रित अवलोकन, यानी कि एक कंट्रोल्ड या फिर अनकंट्रोल्ड या फिर मिक्स्ड ऑब्जर्वेशन। तो ये तीनों प्रकार किस तरीके के होते हैं, आप इन एग्जाम में अलग अलग भी लिख सकते हैं कि नियंत्रित क्या है, अनियंत्रित क्या है या मिश्रित क्या है। तो इसमें हम देखेंगे प्रयुक्त अनुसूची तक सीमित रहता है, मतलब ये जो अवलोकन है ये प्रयुक्त अनुसूची तक सीमित रहता है। इसमें पहले से ही क्रियाओं की एक सूची बना ली जाती है और इस सूची के पदों की ओर ही ध्यान केंद्रित किया जाता है। नियंत्रित जो अवलोकन है, नियंत्रित अवलोकन में कुछ निश्चित तथा प्रमाणी प्रमापीकृत परिस्थिति होती है। नियंत्रित अवलोकन बालकों के अध्ययन में उपयोगी नहीं है, मतलब जो नियंत्रित अवलोकन है उसमें उससे बालकों का जो अध्ययन होता है वो उसमें उपयोग उपयोगी नहीं है, यूज़फुल नहीं है। अनियंत्रित अवलोकन में परिस्थितियों, मतलब जो अनियंत्रित मतलब अनकंट्रोल्ड होते हैं ऑब्जर्वेशन, उसमें परिस्थितियों एवं सामग्री का उपयोग अवलोकन करने वाले विवेक पर छोड़ दिया जाता है, मतलब उसके सेंस पर छोड़ दिया जाता है। और मिश्रित अवलोकन क्या है, अनियंत्रित और नियंत्रित दोनों ही विधियों को एक साथ प्रयोग करना। थर्ड हम देखेंगे इसके अंदर बाह्य या फिर आत्म अवलोकन, मतलब एक्सटर्नल या फिर सेल्फ ऑब्जर्वेशन। तो इसमें क्या है, बाह्य अवलोकन में प्रयोजन के व्यवहार का अध्ययन करने के लिए किसी बाहरी व्यक्ति पर निर्भर करते हैं, मतलब जैसा कि बाहर का अवलोकन होता है बाहरी व्यक्ति पर निर्भर करते हैं, जैसे अध्यापक, मित्र या फिर परिवार का कोई सदस्य। आत्म अवलोकन में क्या है, आत्म अवलोकन में व्यक्ति स्वयं अपना विवरण देता है, मतलब वो खुद को ऑब्जर्व करता है, पर यह भी एकाकी होता है क्योंकि कोई व्यक्ति स्वयं को भली भांति नहीं समझता, क्योंकि उसे अपने पॉइंट ऑफ व्यू सारे सही लगते हैं तो वो अपने आप को भली भांति नहीं समझता एवं बहुत सी बातों को वह दूसरों पर प्रकट नहीं करना चाहता। नेक्स्ट हम देखेंगे इसके अंदर हमने अपना अवलोकन का टॉपिक ख़त्म किया, इसके अंदर ऑब्जर्वेशन का नेक्स्ट देखेंगे प्रोजेक्ट या परियोजना शब्द का अर्थ, मतलब जो चीज़ें आवश्यक होती हैं किसी भी चीज़ को मापने के लिए, उसका आकलन करने के लिए या मूल्यांकन करने के लिए, उसमें फर्स्ट था हमारा ऑब्जर्वेशन, अब है हमारा प्रोजेक्शन, यानी कि प्रोजेक्ट या परियोजना शब्द का अर्थ। तो सबसे पहले हम देखेंगे मीनिंग ऑफ प्रोजेक्शन, जिसमें हम दो परिभाषाएं देखेंगे, एक वैलर्ड की, एक पार्कर की। तो वैलर्ड के अनुसार क्या है अवलोकन? वेलर्ड के अनुसार है प्रोजेक्ट जो है यथार्थ जीवन का ही एक भाग है, मतलब जो जीवन है यथार्थ जीवन उसी का एक भाग है जो विद्यालय में प्रदान किया जाता है। और पार्कर के हिसाब से क्या है, पार्कर के अनुसार यह क्रिया की एक इकाई है, मतलब एक यूनिट है जिसमें विद्यार्थियों को योजना और उद्देश्य निर्धारित करने के लिए उत्तरदायी बनाया जाता है। आगे हम देखेंगे इसी के अंदर परियोजना विधि की प्रकृति, यानी कि नेचर ऑफ प्रोजेक्ट मेथड। तो नेचर क्या है इसका, इस प्रकृति इस प्रकार की विधि, मतलब ये जो प्रोजेक्शन मेथड है, इस प्रकार की विधि में शिक्षा का मुख्य केंद्र प्रोजेक्ट ही होता है, मतलब प्रोजेक्ट को ही फॉलो करना होता है आपको, जो आपको प्रोजेक्ट दिया गया है। विद्यार्थी किसी समस्या के समाधान के लिए किसी उचित प्रोजेक्ट को अपने हाथ में लेते हैं तथा योजनाबद्ध कार्य करके उसे पूरा करने का प्रयत्न करते हैं। जैसा कि आप खुद को ही इसके अंदर देख लीजिए इमेजिन करके कि अगर आपको प्रोजेक्ट दिया गया है कैसा भी, तो आप उसको अपने हाथ में लेते हैं और उसको योजनाबद्ध मतलब प्लानिंग के ज़रिए आपस में ग्रुप वाइज इसको सॉल्व करते हैं किसी भी प्रोजेक्ट को। तो आगे है इसके अंदर परियोजना पर, मतलब जो प्रोजेक्शन है परियोजना पर काम करते समय उन्हें जिस प्रकार के ज्ञान की आवश्यकता होती है वह उसी समय अर्जित कर लिया जाता है। मतलब प्रोजेक्ट मैथड जो होता है वो आप कैसे करते हैं, आप उसमें एक्टिव रहते हैं। नेक्स्ट है आपका इसके अंदर परियोजना का संक्षेप में अभिप्राय हुआ किसी कार्य को समूह में करना। जैसा कि मैंने आपको बताया कि ग्रुप में प्रोजेक्ट्स बनाए जाते हैं, ज़्यादातर प्रोजेक्ट्स ऐसे दिए जाते हैं जो ग्रुप में होते हैं। ग्रुप में करना जिसमें सभी विद्यार्थी सहकारिता की भावना, मतलब आपस में सहयोग करके सहकारिता की भावना से कार्य करते हैं। इसके मुख्य सिद्धांत क्या क्या हैं, करके सीखना मतलब लर्निंग बाय डूइंग, जीवन में सीखना मतलब लर्निंग इन लाइफ, और मतलब लर्निंग फ्रॉम लाइफ मतलब जीवन से सीखना। और नेक्स्ट है विद्यार्थी के सहयोग द्वारा सीखना, मतलब कोई भी विद्यार्थी है आपस में एक दूसरे के सहयोग द्वारा ही सीखते हैं।
नेक्स्ट हम देखेंगे इसके अंदर परियोजना के पद यानी कि स्टेप्स क्या क्या हैं प्रोजेक्ट करने के। तो सबसे पहला है परिस्थिति प्रदान करना, मतलब टीचर्स क्या करते हैं, आपको प्रोवाइड करते हैं एक सिचुएशन। सेकंड है आपका चयन और उद्देश्य, आपको उसमें से सिलेक्शन करना होता है और आपका एक उद्देश्य निर्धारित होता है कि आपको इस प्रोजेक्ट को क्यों करना है। थर्ड है हमारा इसके अंदर प्लानिंग, उस प्रोजेक्ट को करने के लिए आपके पास एक वेल प्लान्ड होना चाहिए कोई भी चीज़। फोर्थ है लागू करना या कार्यान्वित करना यानी कि एग्जीक्यूट the project. Fifth है आपका मूल्यांकन, यानी कि टीचर्स फिर उसको मूल्यांकित करते हैं यानी कि इवेल्युएट करते हैं, then आपका रिजल्ट होता है। अच्छी परियोजना के गुण, तो हम देखेंगे इसके अंदर qualities of a good project. अगर आप एक प्रोजेक्ट रेडी कर रहे हैं तो उसके क्या क्या गुण हैं, क्या क्या क्वालिटीज़ हैं। तो इसके अंदर हम देखेंगे परियोजना विधि से सामूहिक सामूहिक मतलब जो एक परियोजना विधि है, प्रोजेक्शन मेथड है, उसके अंदर ग्रुप वाइज सामूहिक अंतःक्रिया मतलब जो क्रियाएं होती हैं, एक्टिविटीज़ होती हैं, वो सामूहिक लेवल पर होती हैं और सहयोग को बढ़ावा मिलता है, ये एक इसका गुण है। नेक्स्ट है इस विधि में तांत्रिक ढंग से सीखने की प्रक्रिया का विकास होता है, ये भी इसका एक गुण है। थर्ड है हमारा इसके अंदर इस विधि से परिश्रम की मर्यादा का विकास होता है। फोर्थ है हमारा इसके अंदर इससे विषय के साथ सह संबंध ढूंढा जा सकता है। फिफ्थ है हमारा इसके अंदर खोज के परिणाम स्वरूप प्रसन्नता का अनुभव होता है। सिक्स्थ है हमारा इसके अंदर इस विधि द्वारा समस्या के समाधान की चुनौती का अवसर मिलता है। इससे रचनात्मक और सृजनात्मक क्रियाएं क्रियाएं जो होती हैं उनको बढ़ावा मिलता है। सेवन्थ है हमारा इसके अंदर मानसिक परिधि का विस्तार भी इसी विधि से इसी विधि से संबंध है, मतलब इसी विधि से संबंधित है। नेक्स्ट हम देखेंगे इसके अंदर परियोजना विधि की विशेषताएं। अभी हमने इसकी गुण देखे, क्वालिटीज़ देखी, अब हम इसकी विशेषताएं देखेंगे। तो विशेषताओं में हम कुछ सिक्स पॉइंट्स देखेंगे। जैसा कि फर्स्ट है हमारा इसके अंदर एक अच्छी परियोजना का सबसे पहला और आवश्यक गुण यह है, मतलब विशेषता यह है कि वह परियोजना उद्देश्यपूर्ण एवं लाभदायक होनी चाहिए। सेकंड है हमारा इसके अंदर विद्यार्थियों को परियोजना कार्य की स्पष्टता होनी चाहिए। थर्ड है हमारा इसके अंदर परियोजना सस्ती होनी चाहिए और उसमें समय भी कम लगना चाहिए। फोर्थ है हमारा इसके अंदर परियोजना समुदाय की आवश्यकता के अनुसार होना चाहिए। फिफ्थ है हमारा इसके अंदर परियोजना कार्य उपलब्धि योग्य होना चाहिए, मतलब अचीवमेंट। सिक्स्थ है हमारा इसके अंदर परियोजना विद्यार्थी को मानसिक और शारीरिक रूप से व्यक्त व्यक्त रखें, मतलब ये कुछ छः पॉइंट्स हैं इसके अंदर परियोजना विधि की विशेषताएं। नेक्स्ट है हमारा इसके अंदर थर्ड पॉइंट, हमने ऑब्जर्वेशन देखा, उसके बाद हमने प्रोजेक्शन मेथड देखा। अब हम देखेंगे समाजमिति से अभिप्राय, मतलब इसके अंदर आकलन करने के लिए, मूल्यांकन करने के लिए या फिर किसी भी चीज़ को मापने के लिए जो आवश्यक चीज़ें होती हैं उसमें थर्ड है हमारा मीन समाजी समाजमिति यानी कि मीनिंग ऑफ सोशियोमेट्री। सोशियोमेट्री क्या है इसको हम देखेंगे। थर्ड पॉइंट हमारा, मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है। जैसा कि आप जानते हैं, एज you know, मनुष्य जो है एक सामाजिक प्राणी है, सोशल ह्यूमन है। और सामाजिक वातावरण में समायोजन मतलब उसको आ, उसको समायोजित करना पड़ता है। समायोजन स्थापित करने के लिए उसे अन्य व्यक्तियों के साथ संबंध बनाने पड़ते हैं। नेक्स्ट है इसके अंदर सामाजिक वातावरण में यह आवश्यक नहीं है कि किसी एक व्यक्ति को सभी व्यक्तियों के द्वारा पसंद या नापसंद किया जाए। जैसा कि आप जानते हैं, ज़रूरी नहीं है हर पर्सन किसी को पसंद हो। ऐसा हो सकता है कि एक पर्सन किसी को पसंद भी हो और ना भी पसंद हो। अलग अलग लोगों के अपने हिसाब से चॉइसेस होती हैं। या फिर किसी एक परिस्थिति से जिसे सब चाहते हों, ज़रूरी नहीं है कि दूसरी परिस्थिति में भी उसे पसंद किया जाए। यानी कि हर जगह सिचुएशन कंडीशंस अलग अलग होती हैं। उसके बाद इसके अंदर है समाजमिति वह विधि है जिसका जिसके द्वारा हम जान पाते हैं कि किसी व्यक्ति का समाज में क्या स्थान है। इसे कहते हैं हम सोशियोमेट्री। आगे हम देखेंगे सोशियोमेट्री यानी कि समाजमिति विधि के उपयोग यानी कि यूजेस ऑफ सोशियोमेट्री मेथड। तो इसमें क्या क्या मेथड्स हैं हमारे। पहला है हमारा इसके अंदर समाजमिति विधि की सहायता से किसी समूह को एक इकाई के रूप में जाना जा सकता है। सेकंड है हमारा इसके अंदर अधिक पसंद किए जाने वाले और अत्यधिक नापसंद किए जाने वाले विद्यार्थियों की पहचान आसानी से हो सकती है। थर्ड है हमारा इसके अंदर इस विधि से विद्यार्थियों को लोकतांत्रिक भावना के प्रति जागरूकता होती है। फोर्थ है हमारा इसके अंदर इस विधि से विद्यार्थियों की रुचियों तथा कौशल के विषय में जानकारी मिलती है। नेक्स्ट है हमारा फिफ्थ इसके अंदर यह विधि विद्यार्थियों में सामूहिकता की भावना का प्रसार करती है। सिक्स्थ है हमारा इसके अंदर इस विधि से सामूहिक समूह की एकता के अध्ययन में सहायता मिलती है। और सेवेंथ लास्ट पॉइंट है हमारा इसके अंदर इस विधि से समूह के संवाद की व्याख्या सरलता से की जा सकती है। सो फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की वीडियो जिसके अंदर हमने ऑब्जर्वेशन के बारे में पढ़ा, उसके बाद हमने प्रोजेक्शन मेथड के बारे में पढ़ा, उसके यूजेस पढ़े, उसमें उसकी मीनिंग पढ़े और डेफिनेशंस पढ़ी, मतलब हमने उसमें कई चीज़ें पढ़ी हैं। और लास्ट हमने इसमें पढ़ा है सोशियोमेट्री, सोशियोमेट्री इसका मेथड, इसके यूजेस हमने पढ़े। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Thank you so much friends for watching this video. I hope आपके लिए ये काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। और अगर आप इसमें और भी पॉइंट्स ऐड करना चाहते हैं तो आप ऐड कर सकते हैं, या फिर कोई हटाना चाहते हैं तो आप हटा सकते हैं आपकी कंफर्टेबिलिटी के हिसाब से।
Thank you so much friends for watching this video. मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें एंड कमेंट करें and please press the bell icon for other notifications. Thank you so much.